हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel study for exam and knowledge में। आज हम लोग डिस्कस करने वाले हैं उपसर्ग के बारे में, जो हिंदी का एक महत्वपूर्ण टॉपिक है। सफिक्स यानी उपसर्ग किसे कहते हैं, ये हम लोग डिस्कस करेंगे। तो इससे पहले अगर आप चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें। तो स्टार्ट करते हैं। उपसर्ग, उपसर्ग किसे कहते हैं? जो शब्द किसी शब्दांश के पहले, जो शब्द किसी शब्दांश के पहले लगकर उसके अर्थ को परिवर्तित करते, जो शब्द किसी शब्दांश से पहले लग करके उसके अर्थ को परिवर्तित करते तो उन्हें हम उपसर्ग कहते हैं, उन्हें हम उपसर्ग कहते हैं, उसे हम उपसर्ग कहते हैं। उपसर्ग सार्थक नहीं होते। उपसर्ग क्या होते हैं? सार्थक नहीं होते, इसलिए इनका प्रयोग स्वतंत्र रूप से नहीं हो सकता है। ये केवल शब्दों से पूर्व जुड़ करके उसके अर्थ को, उसके अर्थ को बदल देते हैं। इस प्रकार उपसर्ग नए शब्द का निर्माण करते हैं। जैसे उपसर्ग यहाँ पे दिया गया है प्र, प्र अव स्व वि, प्र अव स्व वि, जो कि मूल शब्द देश में जुड़ने पर एक नया शब्द का निर्माण करते हैं। जैसे प्र उपसर्ग देश में जुड़ेगा तो क्या बन जाएगा? प्रदेश बन जाएगा। उप उपसर्ग अगर देश में जुड़ेगा तो बन जाएगा उपदेश। स्व उपसर्ग अगर देश में जुड़ेगा तो बन जाएगा स्वदेश। उसी तरह से वी उपसर्ग अगर देश में जुड़ेगा तो क्या बन जाएगा? विदेश। यहाँ, यहाँ मूल शब्द एक है और उपसर्ग अनेक है। यहाँ पे मूल शब्द क्या है? एक है और उपसर्ग अनेक है। प्रत्येक उपसर्ग के मिलाने पर एक नया शब्द का रचना या निर्माण हो रहा है। उपसर्ग के भेद कितने होते हैं? हिंदी भाषा में चार प्रकार के उपसर्ग का प्रयोग किया जाता है। संस्कृत के उपसर्ग, हिंदी के उपसर्ग, उर्दू के उपसर्ग और संस्कृत के अवयव के उपसर्ग। मुख्य रूप से जो परीक्षाओं में पूछा जाता है वह है संस्कृत के उपसर्ग और संस्कृत के अवयव के उपसर्ग जो होते हैं मुख्य रूप से परीक्षाओं में पूछे जाते हैं। तो सबसे पहले हम लोग बात करेंगे संस्कृत के उपसर्ग। संस्कृत के उपसर्ग क्या है? जैसे कि यहाँ पे संस्कृत के उपसर्ग दिए गए हैं, संस्कृत के उपसर्ग यहाँ पे दिए गए हैं अति, अधि, अव, अप, अनु, आ, उप, उत, दुर, नि, निर, वी। ये सभी क्या हैं? संस्कृत के उपसर्ग हैं जो किसी शब्द से पहले जुड़ करके उसके अर्थ को क्या कर देते हैं? बदल देते हैं। जैसे कुछ उदाहरण दिया गया है, अतिरिक्त, अधिभार, अति शीघ्र और अत्यधिक और अति मानव। इन सभी में कौन सा उपसर्ग है? अति उपसर्ग है। कौन सा उपसर्ग है? अति। किसी भी शब्दांश से यानी किसी भी शब्द से हम जब उपसर्ग को अलग करेंगे, जैसे अतिरिक्त से हम अगर अति उपसर्ग को अलग कर रहे हैं तो जो मूल शब्द बच रहा है उसका एक अर्थ होना चाहिए, उसका एक अर्थ होना चाहिए।
जैसे कि अतिरिक्त से हम अति उपसर्ग निकाल लेंगे तो रिक्त बचेगा। क्या बचेगा? रिक्त बचेगा, जिसका एक अर्थ है। उसी तरह से अधिभार से अति उपसर्ग निकाल लेने पर भार बचेगा। मूल शब्द क्या बचेगा? भार, जिसका एक अर्थ है। उसी तरह से दूसरा उपसर्ग अधि, अधि, अधिग्रहण, अधिकरण, अधिपति, अधिनायक, अधिकारी, इन सभी में कौन सा उपसर्ग है? तो अधि उपसर्ग है। कौन सा उपसर्ग है? अधि उपसर्ग है। उसी तरह से अवतार, अवगुण, अवरोध, अवसर, अवसान, इन सभी में कौन सा उपसर्ग है? अव उपसर्ग है। अपमान, अपवस, अपशकुन में कौन सा उपसर्ग है? अप उपसर्ग है। उसी तरह से अनुचर, अनुवाद, अनुक्रम में कौन सा उपसर्ग है? अनु उपसर्ग है। अनु को निकाल देंगे हम तो यहाँ पे चर शब्द बचेगा, यहाँ पे वाद बचेगा। इसी तरह से आगमन, आक्रमण, आजीवन, आजन्मा, आमरण में कौन सा उपसर्ग है? आ उपसर्ग है। उपदेश, उपकार, उपवास में कौन सा उपसर्ग है? उप उपसर्ग है। उसी तरह से उत्थान, उत्कर्ष, उत्साह और उत्तम में कौन सा उपसर्ग है? उत उपसर्ग। कौन सा उपसर्ग है? उत उपसर्ग। यानी आधा त का यहाँ पे सभी में उपयोग प्रयोग किया गया है और उ के साथ, उ के साथ आधा त का प्रयोग किया गया है, तो यहाँ पे उत निकल देंगे, यानी उपसर्ग कौन सा निकलेगा? उत उपसर्ग निकलेगा। और मूल शब्द क्या बचेगा इसमें? उत्थान में थान बचेगा, उत्कर्ष में कर्ष बचेगा, उत्साह में साह बचेगा और उत्तम में तम उपसर्ग मूल शब्द बचेगा। अगर हम उत उपसर्ग को निकाल देंगे तो, तो इन सभी में कौन सा उपसर्ग है? उत्थान, उत्कर्ष, उत्साह, उत्तम में उत उपसर्ग है। उसी तरह से दुर्दिन, दुर्बल, दुर्जन, दुर्लभ, दुराचार, दुराग्रह में कौन सा उपसर्ग है? तो इसमें जो उपसर्ग है वह दुर उपसर्ग है। कौन सा उपसर्ग है? दुर उपसर्ग है। दुर्दिन में ऊपर आधा र उड़ा हुआ है तो दुर उपसर्ग जब हम निकाल देंगे तो दिन बचेगा। उसी तरह से दुर्बल आधा र ऊपर उड़ा हुआ है तो इसमें कौन सा उपसर्ग निकालेंगे हम? दुर उपसर्ग निकाल देंगे तो बल बचेगा। उसी तरह से दुर्जन में कौन सा है? दुर उपसर्ग है। इसके बाद नि उपसर्ग, निवास, निवारण, निषेध, निगृह में कौन सा उपसर्ग है? निर उपसर्ग है। निर्गुण, निर्बल, निर्दोष, निर्जन, निर्धन और निराधार में निर उपसर्ग है। कौन सा उपसर्ग है? निर। निर्गुण ऊपर आधा र उड़ा हुआ है तो यहाँ से हम जो उपसर्ग निकालेंगे क्या निकालेंगे? निर उपसर्ग निकाल देंगे तो बचेगा क्या? गुण बचेगा। क्या बचेगा? गुण बचेगा। उसी तरह से निर्बल में निर उपसर्ग निकाल दिया जाएगा, निर्दोष में निर उपसर्ग निकाल दिया जाएगा। उसी तरह से विकाल, विदेश, विपक्ष में कौन सा उपसर्ग है? वि उपसर्ग है।
प्रकार, प्रबल, प्रहार, प्रचार में कौन सा उपसर्ग है? प्र उपसर्ग है। पराजय, पराक्रम, परा में कौन सा उपसर्ग है? परा उपसर्ग है। प्रतिरोध, प्रतिवाद में कौन सा है? प्रति है। संबंध, सम्मान, सम्मुख, सम्मान और संपूर्ण, यानी आधा म का प्रयोग वहाँ पे किया गया है। तो सम कौन सा उपसर्ग होगा? सम उपसर्ग हम निकालेंगे। जहाँ जहाँ पर भी आधा म का प्रयोग हुआ है स के साथ, तो वहाँ पे उपसर्ग जो होगा सम होगा। सम निकाल देंगे उपसर्ग तो बंध बचेगा शब्द। संभव में सम उपसर्ग निकालेंगे तो भव शब्द बचेगा। उसी तरह से सु उपसर्ग जो है सुमन में, सुफल में, सुरक्षित में, सुलभ में, सुपात्र में, सुकर में कौन सा उपसर्ग है? सु उपसर्ग है यहाँ पे। हिंदी के उपसर्ग कौन कौन से हैं? अब बात करेंगे हम लोग हिंदी के उपसर्ग की। हिंदी के उपसर्ग जैसे असफल, अथान, अज्ञान, अछूत, अमोल में कौन सा उपसर्ग है? अ उपसर्ग है। अनचाहा, अनथक, अनबल, अनजान में कौन सा उपसर्ग है? अन उपसर्ग है। अधपका, अधमरा, अधजल में कौन सा उपसर्ग है? अध उपसर्ग है। उसी तरह से कुपुत्र, कु कुअवसर, कुचाल में कौन सा उपसर्ग है? कु उपसर्ग है। चौपाल, चौपाए, चौभाषा में कौन सा उपसर्ग है? चौ उपसर्ग है। बिन देखा में कौन सा उपसर्ग है? बिन उपसर्ग है। इसी तरह से यह हिंदी के उपसर्ग हैं। उर्दू के उपसर्ग जैसे कम अक्ल, कम ज़ोर, कम उम्र में कौन सा उपसर्ग है? कम उपसर्ग है। खुशहाल, खुशदिल, खुश नसीब में खुश उपसर्ग है। गैर जिम्मेदार, गैर हाजिरी में कौन सा उपसर्ग है? गैर उपसर्ग है। उसी तरह से नामुमकिन में ना उपसर्ग है। हमराज, हम उम्र, हम सफ़र में कौन सा उपसर्ग है? हम उपसर्ग है। सरताज, सरदार, सरपंच में कौन सा उपसर्ग है? सर उपसर्ग है। इसके बाद हम लोग बात करेंगे संस्कृत के अवयव के उपसर्ग, जैसे कि अंतःकरण और अंतःपुर में कौन सा उपसर्ग है? अंत उपसर्ग है यहाँ पे। अंधपतन और अधोगति में कौन सा उपसर्ग है? अध उपसर्ग है। अंतर्गमन और अंतर्राष्ट्रीय, यह बहुत कई बार परीक्षाओं में पूछा गया है। अंतर्गमन और अंतर्राष्ट्रीय में कौन सा उपसर्ग है? तो अंतर उपसर्ग है यहाँ पे। पुनर्जन्म और पुनर्जागरण में कौन सा उपसर्ग है? पुनर्, आधा ऊपर र उड़ा हुआ है तो पुनर् जो उपसर्ग निकाल देंगे तो जन्म शब्द क्या होगा? बचेगा। पुनर्जागरण में भी वही है, जागरण गरण शब्द बचेगा, पुनर् शब्द निकाल देंगे तो जागरण यहाँ पे मूल शब्द बचेगा। बहिष्कार और बहिर्गमन में कौन सा उपसर्ग है? बहिष उपसर्ग है। समकोण और समकालीन में क्या है? सम उपसर्ग है। सहपाठी सहचर में स उपसर्ग। स्वतंत्र स्वदेश में कौन सा उपसर्ग है? स्व उपसर्ग है। चिरकाल चिरंजीवी में कौन सा उपसर्ग है? चिर उपसर्ग है। तो आशा करते हैं कि आपको उपसर्ग समझ में आया होगा। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें। Thanks for watching.